My name is Ankit Verma और आप देख रहे हैं lecture for on industrial engineering इस lecture में हम linear programming problems को देखेंगे पिछले lecture में हमने graphical method किया था linear programming problems का इस lecture में भी हम graphical method को करेंगे लेकिन जो उसमें से tricky points हैं जो आपको याद रखने हैं जैसे solution हो गया, जैसे कहते हैं कि optimal solution कौन सा होगा feasible solution, infeasible, unbounded, degenerate solution ये बहुत tricky हैं और lecture के last में हम एक minimization की problem करेंगे क्योंकि पिछले lecture में हमने maximization की problem की थी इस lecture में हम एक minimization की problem करेंगे और gate 2017 में बहुत ही जाद अच्छा question आया जिसमें आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, वो करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं जो solutions की मैंने आपको बात बताई solutions की, वो क्या-क्या होंगे, कैसे हमें लेने हैं जैसे feasible की बात करें, feasible का हमें पता है जैसे line बनेगी, ठीक है, इस तरह से line बन जाएगी, ठीक है और आपके पास कोई ना कोई bounded region आएगा, मान लेते हैं यह आएगा, bounded region आएगा, ठीक है तो इन किसी भी points पे, इन किसी भी points पे आपको जो objective function की जो maximum या minimum value होगी, आपको मिल जाएगी, तो यह तो simple है, feasible solution जो होता है या इसको feasible करें, अगर हम बात करें तो ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो problem constraints है, उसको satisfy करें किसको satisfy करें, it should satisfy जो constraints है problem के, उसको अगर satisfy कर रही है, तो उसको हम बस बोलेंगे feasible solution है feasible solution है, non-feasible की अगर हम बात करें, actually मैं ऐसे question आए है, ठीक है, gate में, 2016 में शयद ऐसा question आया है कि उसमें पूछा, feasible है, unbounded, अब आपने graph बनाना तो सीख लिया, अलग-अलग points बनाने भी सीख लिया, feasible क्या होगा, infeasible क्या होगा, वो हमें देखना है उसमें क्या होगा, अगर एक line ऐसे जा दी है, ठीक है, और दूसरी line इधर की side है, तो इनके बीच में तो कोई solution ही नहीं बनेगा, ये कभी आपस हैं, और ये दोनों parallel हैं, तो कभी आपस में match नहीं करेगी, तो ये इस type के solution को क्या बोलेंगे, infeasible solution, जब इस type का है तो आप direct बता सकते, जैसे आपको कोई भी equation दियोगी constraint की, इस type का बने तो आप बोल सकते हैं, ये infeasible solution, ओके, अब हम एक important बात करते हैं, unbounded के लिए, unbounded कैसे, जैसे हमें z max की problem निकालनी होती है, objective function क्या है हमारा z max निकालना, इसको note कर लेना, ये important है, अगर आपकी curve कैसे बनती ह और एक ऐसे बन जाती है, माल लेते हैं, ठीक है, clear, और आपका ये line greater than zero पे होगा, और ये इदर की side बन रहा है, माल लेते हैं, ठीक है, ये मैंने assumption ली है, तो आपका जो reason बना है, वो कौन सा बना है, ये वाला region बना है, और आपसे इसने कहा z max निकालो, अब आप सोचो, कि जो z max की value तो इसमें कोई भी नी निकल सकती, क्योंकि z max जैसे जैसे आप आगे की तरफ बढ़ते रहोगे, z max आपको मिलता रहेगा, तो और उपर से हमें यहाँ पर ये जो reason बना है, वो unbounded बना है, देखो ये infinitely move हो रहा है, तो ये जो reason बनेगा, इस solution को हम क्या unbounded, ऐसा question gate 2016 में आया है, पिछल लेक्चर में आपको कराया बीदा जो first question था, लेकिन अब एक important बात, जो आपको note करनी है, अगर वो आपसे z minimum पूछ ले, unbounded solution के लिए क्या आप पूछ ले, z minimum, तब ये trick है, इसको आप याद रखे, जो भी ये point आएगा, ये point आएगा, इ इन points पे हम क्या निकाल देंगे, ये जो point होगा, ये हमें optimal solution देदेगा, अगर z minimum पता करना है, तो ये वाला जो point होगा, वो क्या देदेगा हमें, z minimum, clear, क्योंकि z maximum तो infinity तक चल रहा है, देखो, कहीं भी नहीं मिलेगा, तो वो unbounded solution होगा, तो optimum solution मिल जाएगा हमें, ठीक है, तो ये चीज important है, ठीक है, अब एक होता है, alternate optimal solution, alternate optimal solution कोई दिक्कत नहीं है, उसमें क्या है, नाम से ही समझा जाएगा, कि आपको इस point पे भी optimal solution same value z की मिल रही है, और इस point पे भी आपको same value मिल रही है, तो इसको बोलेंगे alternate optimal solution, तो इस type के option question में दिये होंगे, आपसे एक optimal solution option में एक alternate optimal solution दिया होगा, तो आप alternate प्यान से लगाए, जिसको कह सकते हैं कि जिसके एक से ज़्यादा optimal solution हो, ठीक है, और आपसे वो technically भी पूछ सकता है, कि optimal solution में क्या होता है, कि जो slope है constraint का, ये चीज नोट कर ले, slope of constraint जो होगा, वो किसके बराबर होगा, slope of z के, तब ही possible होगा, clear, जो slope है z का, और जो slope आएगा इस line का, constraint का, ठीक है, ये दोनों जब बराबर हो जाएंगे, z वारी line माल लेते हैं, इसके parallel है, तो इसी case में क्या होगा, आपको alternate optimal solution में लेखा, ऐसा question ESC में आया है, साथ-साथ हम question भी cover up कर रहे हैं, देखो, ठीक है, अब सबसे important, जिसके लिए lecture बनाया गया, degenerate solution, degenerate solution क्या होता है, इसको थोड़ा सा पढ़ते हैं, degenerate solution का मतलब क्या होता है, लोगों को यही समझ नहीं आता, degenerate का क्या मतलब है, मैं इसमें आपको 4-5 point बताऊँगा, exam point of view से, बहुत ज़्यादा ग्यान भी अर्जित नहीं करना है, ठीक है, exam point of view से बढ़ते हैं, सबसे पहले degenerate solution अगर वो आपसे पूछ ले, degenerate, आपसे एक number में पूछ सकता है, gate में, yes में भी, ठीक है, अगर वो आपसे degenerate solution पूछा है, तो आप उसको technical भाशा में क्या बोलेंगे, जब number of variables, जो हमारी standard equality है, जो भी हमारे equations बनती है, जो number of variables, ठीक है, किस से, जैसे number of variables में क्या होगे, तो हमारे decision variables होते हैं, एक slack variables हो सकते हैं, एक surplus variables भी हो सकते हैं, वो equality पे depend करता है, जब इनका number of, मतलब इन सब को मिला के, ठीक है, जब ये less हो जाए, number of constraints से, मतलब number of constraints जादा हो जाए, clear, number of constraints, ये एक technical बात बता रहा हूँ मैं इसमें, ठीक है, number of constraints, simplex method की बात कर रहा हूँ, simplex method में, जब number of constraints आपके, जादा हो जाए, number of variables है, number of variables भी मैंने आपको सारे बता दी, देखो, जैसे decision variables होते हैं, जिस पे value depend करती है, slack variables, ठीक है, और surplus variables, जो minus करके add करते हैं, ठीक है, तो, इस type की condition को हम बोलेंगे, हमें कौन सा solution मिलेगा, degenerate solution मिलेगा, ये तो होगी कि रटी रटाई बात, या एक number में आगया question, या बस समझने के लिए, अगर कभी ऐसी condition बनती है तो, अब हम इसको क्या करते हैं, graphically show करेंगे, और इसमें एक और बात, आप साथ-साथ ये, जो मैंने बात बताई ना, इसको note भी कर लेना, number of variables, less than, less than किसके number of constraints, number of constraints जादा हो जाएं, इसका मतलब कुछ ऐसा idea हो रहा है मेरे को कि एक redundant constraint होगा, तब ये जो number of constraints जादा होगे, तब ये कब होगा, यानि कि किसकी वजा से होता है, redundant constraint की वजा से होता है, redundant constraint, redundant degree of freedom भी जैसे हम theory of machine में पढ़ते हैं, कि उसकी वजा से कोई फरक नहीं पढ़ता ह है, ठीक है, redundant, जो link होता है, हमने पढ़ा था, तो इसी तरह से redundant constraint भी होता है, जो की objective function में कोई फरक नहीं पढ़ता है, इसकी वजा से, एक extra iteration हमारी भढ़ जाती है, ठीक है, degenerate solution से ये भी पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है, इंटरुम में तो चलो कोई नहीं पूछता है, ले ठीक है, और एक और important बात, देखो हम पढ़ेंगे इसको थोड़ा से, इसी लिए detail में बता रहा हूं, इसको कम लोगों को समझाता है, ये सब बाते नहीं समझाती, और इसमें एक और important बात क्या है, जो हमारा basic variable है, basic variable जैसे x1, x2, x3, basic variable हमारा क्या हो जाए, 0 हो जाए, क्या उस point पे, ठीक है, हमें वहाँ पर optimal solution मिल रहा है, और देखा कि वहाँ पर तो हमारा कोई भी इन दोनों में से, कोई भी x1 या x2, इसे हम अभी करेंगे, वो 0 हो जाए, तो यानि कि जो solution है, वो degenerate है, मतलब iteration क्या होती है, वहीं के वहीं घूम जाएगी, एक extra iteration आगे की तरफ नहीं भड़ेगी, ठीक है, देखो, होता पता क्या है, इस चीज को भी मैं deal करूँगा, पहली iteration, simplex method की origin पे होती है, अब वो या तो इधर जाएगी, या वो इधर जाएगी, लेकिन, अब माल लेते हैं, दूसरी iteration यहाँ होगी, ठीक है, अब तीसरी iteration तो यहीं होएगी न, अब वो क्या होता है, degenerate solution से, यह दूसरी iteration यहीं के यहीं घूम जाती है, एक extra iteration हमें करनी पड़ती है, ठीक है, यह graphical यह मैं आभी आपको अच्छे से बताऊंगा, तो यही जैसे, इसको cycling phenomenon भी बोलते हैं, यह भी एक number में आ सकता है, ठीक है, तो यह क्या करता है, repeat series of iteration, ठीक series of iteration, यह मैंना आपको बता दिया, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसका एक question करते हैं, ठीक है, question, हमें z max निकालना है, वो कितना है, 28x1 plus 30x2, ठीक है, और यह तो आपका होगे objective function, माल लेते हैं, यह आपको क्या दे दी हैं, इसके constraints दे दी हैं, 3x1 plus x2 less than equals to 8, और एक और माल लेते हैं, 5x2 less than equals to 30, ठीक है, यह मैंने एक question लिया है, greater than equal to 0, देखो, अब क्यूंकि हमने पिछे लेक्चर में graphical method अच्छे से समझ लिया था, तो मैं थोड़ा सा इसको speedily, इसके जो lines बनेंगी, वो थोड़ा सा speedily करूंगा, क्यूंकि मैं बता चुकों कैसे lines बनती हैं, तो पहली line बनाने का तरीका, x2 को 0, तो वो line बन जाएगी हमारी, ठीक है, तो y6 आ जाएगा, यह 3,0, यह 0,6, sketch चेंज कर देते हैं, यह पहली line आई है हमारी, ठीक है, इसी तरीके से दूसरी line बिया जाएगी हमारी, ठीक है, यह दूसरी line, वो कितनी आ जाएगी, यहां पर, x2 की value 8 आ जाएगी, और यह 8 by 3, यहां पर आएगा कहीं न कहीं, यह 8 by 3 है, ठीक है, और यह 0,8 है, ठीक है, दूसरी line बन गी, कोई दिक्कत नहीं, तीसरी line में क्या आएगा, आप इसको 0 रखें, यह 7 आ जाएगा, और इसको 0 रखें, 6 आएगा, ठीक है, साड़े साथ कहाँ आएगा, कहीं यहां जाके आएगा, साड़े साथ, और 6 कहाँ पर आएगा, यहां पर आएगा, अब यह क्या है, less than है, यानि कि यह वाली line less than है, origin की तरफ जाएगी, मतलब यह वाली line भी origin की तरफ जाएगी, और यह वाली line भी origin की तरफ जाएगी, तो अब इस point को जो intersect हुआ, इसको माल लेते हैं, क्या है, यह intersection point है, तो मैं इसका अब क्या करता हूँ, bounded region बनाएता हूँ, feasible region बना देता हूँ, बना दिया मैंने, कोई दिक्कत ने, अब इस point B पे, ठीक है, B point कुछ आएगा, B point अब कैसे आएगा, अब आप से कोई यह B point पूछता है, तो आपको क्या करना है, इस वाली line और इस वाली line को, यानिके इस वाली line और इस वाली line को solve करके यह point निकालना है, ठीक है, इसी तरह से इस point पे निकालोगे, और इसी तरीके से इ ये कौन-कौन से point आगे है अपने, एक ये point, एक ये point और एक ये point जिस पर मैंने circle बनाया है, अब देखिए, अगर आप करेंगे न यहां पर, इस point को A मान लेते हैं और इस point को C, A, B, C, जब आप A point पे निकालेंगे, A point पे क्या है, X1, 0 है, X2, 6 है, ठीक है, तो आप करके देखना, Z at A, इन तीनों से करके, ये मैं करके देख चुका हूँ एक बार, ठीक है, तो Z at A जो होगा, वो क्या होगा, maximum value आएगी, जो भी आएगी, यहां पर solve करके, कितनी आएगी, 180 आएगी, आप करके देखना, इस point का निकालना, Z की value, ठीक है, तो A point पे maximum आएगी, अब मैं तो यहां पर degenerate solution के लिए बताना था, अब देखो, पहली बात, A point पे maximum आएगी, और उसी A point पे, उसी A point पे, हमारा जो variable है, हमारा जो ये variable है, वो क्या आ रहा है, basic variable, 0, देख लो, इस point पे X1 क्या है, 0 है ना, पूरा-पूरा, जब कभी भी ऐसी condition आएगी, तब क्या होगा, यानि कि redundant हमारा एक constraint बनेगा, और redundant constraint मेरे को एक दिख भी रहा है, ये जो line है, ये line देखो, ये सिर्फ एक iteration कराने के लिए ही हो रही है, लेकिन इसका कुछ भी इस पे क कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो ये redundant constraint है, एक point पे आके वो ज़रूर टकरा रही है, ठीक है, लेकिन इस पूरे iteration पे इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस objective function पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो इस type के solution को हम क्या बोलेंगे, degenerate solution बोलेंगे, बी generate solution, clear, अब clear हो गया होगा, 4-5 type के मैंने अलग-अलग बता दिया, अब gate के आप question करें, solve हो जाएंगे, अच्छा, next lecture के बारे में बता दू, मैं अगले lecture में dual के बारे में बताँगा, primal और dual कैसे convert करते हैं, कैसे उनके question होते हैं, तो next lecture तो मेरा उस पे होगा, अभी जो म आपको बताना है, एक question जो मैंने लिया है, minimization problem का, minimization problem में, देखिए, ये भी, actually मेरो comment आया था कि आप एक minimization problem का भी बताएं, देखो, करना वो ही है, आपको वो ही उसी तरीके से lines खीचनी है, ठीक है, इसी type से line खीचनी है, क्या होगा, पहली line को आप 6, और ये कितना जाएगा, 0,2, पहली line को बना दिया, इसी तरह से दूसरी line को बनाएंगे तो वो कितना आजाएगा, तो y पाजाएगा, ये आजाएगी line, ठीक है, x less than y, sorry, y less than 4 है, y equals to 4 कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगी line, ठीक है, less than मतलब origin की तरफ, अच्छा, एक और important बात, ये पहले वाली line है जो, ये x plus 3y, ये greater than 6 है, तो ये इधर की साइड आएगी, ठीक है, और ये वाली line भी, ये भी greater than 10 है, तो ये भी इधर की साइड आएगी, तो आपको solution दिख रहा है, इसलिए मैंने question लिया, अच्छा question है, तो minimization के लिए, अगर ये maximization का problem बनता देखो, अभी मैंने starting में आपको बताया था, अगर ये maximization का problem बनता, तब तो ये unbounded solution बन जाता, कैसा solution हो जाता, unbounded solution, लेकिन minimization के लिए, ये जो point होगा, अब ये आप अलग-अलग points पे निकाल के देख लेना, ठीक है, इस point पे क्या आएगी, minimum value आएगी, ये point निकालना भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, इन दोनों lines को solve करना, जो भी point आएगा, उस पे आप जड की क्या आएगी, minimum value आएगी, तो हमें याँ पर optimal solution मिलेगा, और minimum value यहाँ पर आएगी, ठीक है, तो इस type के solution को minimization problem को कहेंगे, अब जो मैंने question लेना है, वो है gate 2017 का question, बहुत ही अच्छा question है, last में इसले लिया है, ठीक है, last में इसले लिया है कि अब तक हमने इसका basic पढ़ लिया है, पूरा, ठीक है, और अब हम इसको समझेंगे ग्राफिकली, देखो यह question मैंने books में जो भी देखा है, यतनी भी books में देखा है, वो इस तरीके से दिया है, simplex method से solve करके, लेकिन आपको इस lecture के थुरू एक नई चीज़ सीखने को मिलेगी, यह मेरी guarantee है, देखो इसमें यह constraint दिये है, objective function दिया है, और question को ध्यान से सुनना, in the starting, simplex table, x1 and x2 are non-basic variables, non-basic मतलब बाहर है, solution के बाहर है, ठीक है, और non-basic का मतलब क्या होगा, x1 और x2 की value क्या है, x1 equals to 0, x2 equals to 0, यह हमें definition से पता है, और हमें यह भी पता है, z की value 0 दिये है, तो और भी जात के लिए रोगी, क्योंकि x1 की value 0 रख दोगे, और x2 की value 0 की, तब ही तो z की value 0 होगी, तो यहां से हमें इस चीज़ का idea होगी, ठीक है, अब इसने क्या पूछा, कि value of z in the next table हमें बताओ क्या होगी, अब जब तक यह टेकनीक आपको नहीं पता होती, तो आप simplex method लगाते, table बनाते, पहली iteration, दूसरी iteration, अलग-लग iterations करते, लेकिन इसकी टेकनीक है, इसको देखते हैं, क्या यह टेकनीक है, कैसे पता लगेगा, कि हमें कैसी टेकनीक लगाके, second iteration कहां को बनानी है, हमने कैसे होती है, second iteration कहां होती है, यह सब चीज हम देखते हैं, पहला graph बनाते हैं, ठीक है, x की value 10, y की value 5, यह अगर मैं x1 माल लू और यह x2 माल लू, ठीक है, तो इसको 10 लो, इसको 5 लो, और यह line खीज़ दो, ठीक है, यह पिछल लेक्चर में बता चुक हूँ कैसे lines बनती हैं, और यह तो 11 में ही पता लग गया था, और इसी तरीके से, इसकी value, x1 की value 8, यह 10,0 हो गया, यह 0,5 हो गया, अब यह आ गया, और इसी तरीके से, यह 0,-8 हो गया, यह line हागी, less than, origin की तरफ, चलो, ठीक है, और यह भी less than, x1 और x2 greater than 0, यानि के हमारा जो बना solution, यह बना, bounded condition हागी है हमारी, क्योंकि, first quadrant, इसका मतलब क्या ओता है, first quadrant, ठीक है, अब देखो, सबसे पहली जो table बनती है, वो यहाँ पर बनती है, कहाँ पर बनती है, यहाँ पर, जब x0, y0, clear, अब देखिए, अब यह जो iteration होगी हमारी, यह 3, मैंने 4 iteration के लिए, अब अगर आप से कोई इसकी z की value पूछेगा, ग्राफिकल ही सोचो, तो आप क्या करोगे इसमें, आप अलग-अलग points पर चेक करोगे, सबसे पहले आप यही तो काम करते हैं, लेकिन इसने घुमाने के लिए question में, question इसलिए tricky है यह, इसने आप से क्या कह दिया, कि next table में बताओ, जड की, इसने maximum या minimum उसे नहीं पुछा, इसने just next table पुछा, इसने जड की maximum या minimum नहीं पुछी, तो उसमें बहुत time लगता, अगर आप simplex method से करोगे तो, simplex method, नाम ही कहते हैं न, irony है यह तो कि, नाम उसका simplex है, है बहुत, लूंबा method है, ठीक है, तो हमें चारो points पर, यह 0-0 हो गया, यह वाला point कितना हो गया, 8,0, इसी तरह से यह भी कोई point आएगा, और यह भी कोई point आएगा, ठीक है, अब देखो, आपको क्या करना है, पहली iteration मैंने आपको बता दी, यहां, अब जो simplex method होता है, वो circle कि तरह चलता है, circle मतलग, अब यह दूसरी iteration पर, या तो यहां इस point पर जाएगा, घूमने, या इस point पर जाएगा, ऐसे ही तो होगा, अब यह यहां से यहां थोड़ा चला जाएगा, अब चलेगा तो इसी line के through, ना वो, या तो वो इस line पर जाएगा, वो या इस line पर जाएगा, ठीक है, तो जैसे third iteration भी काई लोगों ने बचल, third iteration तो यहीं होएगी ना, क्योंकि अगर second iteration माल लो यहां पर हो, third यहीं पर होगी ना, यहां से यहां थोड़ा उड़के चला जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से चलता है, cyclic, अब देखो, आपको क्या बताना है, कि कौन सी iteration इसने second table, जो z की value next table में क्या होगी, तो माल लेते हैं, सबसे पहली बात तो आपको जो z की value होगी, उससे आपको examine करना है, z की value से examine करना है, इसका जो constant है, हमें देखना है, x1 और x2 की coefficient किसका बड़ा है, x1 का coefficient बड़ा है, तो यह जो iteration जाएगी, वो x1 की तरफ को जाएगी, सबसे best तरीका यह trick समझ लो, x1 की value, x1 का coefficient जादा है देखो, ठीक है, तो यह जो iteration है, या तो इधर जा सकती थी, ठीक है, तो इसमें जो z की value है, यह वाले value आप, यानि कि जो iteration है हमारी, इसकी side जाएगी, यानि कि हमारी second iteration किस point पे होगी, इस point पे होगी, माल लेते हैं a point पे, यह point था माल लेते हैं b, और यह point था c, यानि कि हमारी जो next iteration है, यह Z0 माल लेते हैं इसको ZA वो किस पे होएगी A point पे होगी A point पे X की value 8 है या X1 की value 8 है और X2 की value 0 है तो ZA हमारा क्या आ जाएगा 40 आ जाएगा Clear ठीक है तो इसलिए बिना table के graphical method से 2 minute में question solve हो गया है ओके तो अच्छा question था और ऐसे कोई भी question होंगे अब आप solve कर सकते हैं आपसे कभी भी next table में वो पूछेगा अब या तो आप simplex method लगाके next table बना दो कोई दिक्कत नहीं ठीक है slack variables लगाके s1, s2 लगाके तो आप बना दो ठीक है उसमें time जादा लगेगा ठीक है इस method से आप ये concept को समझें ये trick को समझें ठीक है और कोई भी problem हो तो बताएं comment section में next lecture में हम dualty को पढ़ेंगे कैसे dual और primal कैसे convert होते हैं एक दो question करेंगे gate में gate 2008 में शायद ऐसा question आया है okay तो उसको deal करेंगे उसके बाद कोई नया topic स्टार्ट करेंगे तो lecture सुनने के लिए धन्यवाद